हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मुख्य मार्ग पर वाटर पंप बनाने से फूटा अक्रोश खडात के ग्रामिनों ने किया विरोध प्रदर्शन मांग पूरी नहीं होने पर अंदोलन की चेतावनी रेलवे के सहायक अभियंता को सौपा ग्यापन खडात गाओं के आर्यूबी 119 के पास मुख्य मार्ग पर रेलवे की और से वाटर पंप बनाये जाने से ग्रामिनों का अक्रोश फूट पडा ग्रामिनों ने जमकर रोश का इजहार किया वाटर पंप से जल भराव होने के आशन का व्यक्त की वाटर पंप को ततकाल हटाने की मांग पर अड़ गये मांग के समर्तर में रेलवे मंदल के सहायक अभियंता को ग्यापन सौपा ग्राम पंचायत खडात के आर्यूबे 129 मार्क पर रेलवे की और से वाटर पंप बनाया गया गाओ के प्रकाश प्रोहित के मकान के सामने बनाये गए वाटर पंप से ग्रामिनों में रोश घर कर गया ग्रामिनों ने नियम विरुद वाटर पंप बनाने का हवाला दिया वाटर पंप को हटाने की मांग करने लगे मांग के समर्थन में ग्राम वासियों ने जम कर रोश का हिजहार किया वाटर पंप नहीं हटाने पर आंदोरन करने की चेतावनी दी इस अफसर पर प्रकाश पुरोहित, कंत्रु भाई पुरोहित, केतन पुरोहित, खडात ग्राम पंचाय सरपंच केसरी देवी, उप सरपंच गोविंद पुरोहित, वाड़ पंच कमला समेद बड़ी संख्या में ग्राम वासी मौजूद थे मांग के समर्थर में ग्राम पंचायत खडात के सरपंच केश्री देवी ग्राम वास्यों की और से रेलवे के सहाय गभियंता को ग्यापन सोपा गया नियम विरुद्ध आम सड़क पर बनाए गए वाटर पंप को हटाने की मांग की ग्यापन के अनुसार गाउं के आसपा स्थित आर्यूबी में बारिश से जल भरा हो जाता है जिससे मार्ग अवरुद्ध हो जाता है ऐसे में गाउं का संपर्क शहर से कट जाता है अपाच सिति में खासी परिशानी का सामना करना पड़ता है वाटर पंप को ततकाल हटा कर अ आबूरोड ग्राम पंचायत खडात के उपसरपंच गोविंद पुरोहित इनका कहना है कि जागरू टीवी के आबूरोड से मनोच रोस्या की रिपोर्ट